श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 27 फरवरी को फागुन मास का पहला मंगलवार का दिन है और जो फागुन का पहला मंगलवार होता है उसे हम हनुमान जयंती के नाम से जानते हैं। और ये वीडियो आपकी फैमिली, आपके परिवार में खुशियों को और लाने के लिए है ताकि आपके जीवन से सारे कष्ट खत्म हो जाए, है ना। तो आज शाम के टाइम पे एक छोटा सा काम करिएगा, पीपल के जड़ में बस आपको एक चुटकी हल्दी डालनी है और आपका पूरा परिवार हमेशा खुश रहेगा, ठीक है। कैसे करना है, क्या-क्या होगा बताऊंगा पूरी बात, तो वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि चीज़ें आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाए, ठीक है। चलो समझते हैं। जैसा मैंने लिखा था कि हमें कहाँ पे जाना होगा, पीपल पेड़ के नीचे जाना है। लेकिन कब जाओगे, आपको जाना है शाम के टाइम पे प्रदोष काल में। क्या लेके जाओगे, एक तांबे का लोटा लेना, ठीक है, इसमें जल भरना और इसी जल के अंदर आपको एक चुटकी हल्दी डालनी होगी। कोशिश करेंगे हल्दी का जो गांठ होती है उसको पीस करके आप पाउडर बनाना, ठीक है। एक चुटकी हल्दी डालेंगे, साथ ही साथ आप एक बेलपत्र भी अपने साथ उसी पीपल पेड़ के नीचे लेकर के जाएंगे, ठीक है। तीन सामान लेकर के जाना है, एक बेलपत्र, एक चुटकी हल्दी और एक तांबे के लोटे में जल, ठीक है। जल के अंदर आपने क्या डाल दिया, हल्दी की जो एक चुटकी ली थी उसको आपने जल के अंदर डाल दिया। एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, जल के अंदर बेलपत्र को नहीं डालेंगे। पहुंच जाना महादेव, अ, सॉरी पीपल पेड़ के नीचे, ठीक है। समझेंगे उपाय को। आपको शाम के टाइम पे प्रदोष काल में जो जल समर्पित करोगे पीपल पेड़ की जड़ में, बालाजी के नाम से समर्पित करोगे। किसके नाम से? बालाजी के नाम से आपको उस जल को पीपल पेड़ की जड़ में समर्पित करना, ठीक है। समर्पित कर दिया। जब आपकी वहां पे पूजन वगैरह खत्म हो जाए तो आपने जो एक बेलपत्र अपने साथ लेकर के आए हो उस एक बेलपत्र को वहीं पीपल पेड़ की जड़ में पिपलेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करेंगे। और जो आपकी कामना हो, जो आपके विश हो, अपनी फैमिली, अपने परिवार के लिए आप जो कुछ भी मांगना चाहते हैं उस कामना को कह देना, आपकी सारी इच्छाएं पूरी ज़रूर होंगी, ठीक है। परिवार भी आपका खुश होगा और आपकी इच्छा भी बहुत जल्दी पूरी होगी, ठीक है। करिएगा उपाय को। तो यहाँ पे हम लोगों ने पहले उपाय की बात कर ली है, आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो में हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, और ये भी आपको करना होगा, अपने घर पे कर सकते हो या फिर मंदिर में करो, ठीक है। समझेंगे। सबसे पहले बता दूं इस उपाय को करने से फायदे क्या होंगे। इसके फायदे हैं कष्ट को लेकर के, ठीक है। अब वो कष्ट आपके घर में धन के रूप में हो, मनोकामना के रूप में हो, नौकरी है, व्यापार है, लड़ाई झगड़े होते हैं, उसको खत्म करने के लिए, ठीक है। समझेंगे। यहाँ पे आपके सामने दिख रहा होगा पीला चंदन। जो भी आपके पास में पीला कोई भी पाउडर हो, चाहे वो कलर हो, चाहे वो चंदन हो, चाहे वो हल्दी हो, कुछ भी पीला होना चाहिए, वो लेंगे। साथ ही साथ आपको जनेऊ लेनी है। क्या लोगे? जनेऊ। कितनी? दो जनेऊ, इससे ज़्यादा मत लेना। एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, जनेऊ दो तरीके की मार्केट में मिलती है।
एक होती है सफ़ेद कलर की जो आपको स्क्रीन पे दिख रही है, एक होती है पीले कलर की। तो आपको पीला वाला नहीं खरीदना है, आपको लेना होगा दो सफ़ेद वाली जनेऊ, ठीक है। इस सफ़ेद जनेऊ को आप लेके अपने घर आएंगे, जो भी पीला आपके पास में कलर है, कोई भी कुछ भी है, चंदन है, हल्दी है, उससे उस जनेऊ को घर पे पीला करोगे, ठीक है। और पीला करने के बाद में आपके घर में बजरंगबली की फोटो, मूर्ति, प्रतिमा हो या फिर मंदिर में जा रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, शाम के टाइम पे बालाजी के नाम से आपको उस दो जनेऊ को इनके चरणों में समर्पित कर देना, जो भी आपके जीवन के कष्ट होंगे उस कष्ट की कामना करके, ठीक है। जब समर्पित हो जाए तो कम से कम आपको एक बार हनुमान चालीसा का पाठ वहीं पर बैठ करके, काफ़ी ज़्यादा लोग मैंने देखा है लोग हनुमान चालीसा का पाठ मंदिर जाते हैं तो खड़े खड़े होकर के कहते हैं, जो कि ये विधि पूरी तरीके से गलत होती है। आप कोई भी चालीसा का पाठ करेंगे आपको बैठ करके आसन बिछा करके पाठ को करना है, उसका लाभ बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, करिएगा ज़रूर। तो यहाँ पे हम लोगों ने बहुत ही आसान आसान से दो उपाय की बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो में हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ, जो कि आपको करना होगा धतूरे से। और बताऊं मैं, ये जो धतूरे वाला उपाय है ना, सबसे फेमस उपाय, मंगलवार का सबसे फेमस उपाय है ये धतूरे का। कैसे करोगे समझो। सबसे पहले बता दूं इस उपाय के बेनिफिट क्या होंगे, फायदे क्या होंगे। चाहे बरसों पुरानी आपकी मनोकामना है और वो विश आपकी पूरी नहीं हो पा रही, चाहे वो कितनी भी पुरानी हो, चाहे कितनी भी बड़ी मनोकामना है, क्या करोगे उससे पहले जल्दी से कर दो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे। और जितने भी भाई बहन मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। एक छोटी सी न्यूज़ आप सबको और देनी है कि मेरा ऐसा कोई भी फेसबुक चैनल नहीं है, ना ही फेसबुक का कोई पेज है जिसमें मैं वीडियो अपलोड करता हूँ। काफ़ी ज़्यादा लोग मैंने देखा है वीडियो को मेरी डाउनलोड करते हैं, फेसबुक पे अपलोड करते हैं, जो कि गलत है। वो मेरा कोई भी चैनल नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलो अब आपको क्या करना है, आपको लेना होगा एक धतूरा। मंगलवार के दिन शाम के टाइम पे प्रदोष काल में एक धतूरा लेना है, ठीक है। इस धतूरे को खड़ा नहीं लेना है, ऐसे लेंगे और इसको बीच से फाड़ देंगे, चाहे चक्कू से, ब्लेड से, कैंची से, कैसे भी तोड़ना है इसको तोड़ देना। तोड़ने के बाद में इसका जो ये ग्रीन वाला पोर्शन आपको दिख रहा है ना, कांटे वाला, इसको फेंक देना। ऐसी जगह फेंकना जहां किसी का पैर वगैरह ना पड़े। और इसके अंदर का जो बीज होगा ना, उस बीज को निकाल लेना। कई धतूरे में हरा निकलता है, कहीं काला, कहीं ब्राउन, तो आपके में जो भी निकले उस बीज को लेंगे। एक तांबे का लोटा ले लेना जिसमें जल भरना आप अपने घर से, ठीक है। ध्यान रखेंगे जो भी आपने लिया है धतूरे का बीज वो आप इसके अंदर नहीं डालेंगे, ठीक है। पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास में, शाम के टाइम पे प्रदोष काल में पहुंचेंगे, फेस रखेंगे उत्तर दिशा यानी कि नॉर्थ डायरेक्शन। यहीं पे जो बात बताऊंगा वो बात बहुत ध्यान से सुनने की कोशिश करेंगे। देखो आपके प-, जो भी आपकी मनोकामना है ना, आपके पास में जो धतूरे का बीज होगा वो महादेव के शिवलिंग के ठीक ऊपर कुंदकेश्वर महादेव। देखो इस उपाय को आप हमेशा नहीं कर सकते, इस उपाय को सिर्फ और सिर्फ आपको मंगलवार के दिन करना है, शाम के टाइम पे प्रदोष काल में। कुंदकेश्वर महादेव के नाम से धतूरे का बीज महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करेंगे और समर्पित करने के बाद में अपनी मनोकामना अपने विषय को कहते हुए एक लोटा जल इसी के ऊपर समर्पित कर देना। आप जिस इच्छा से, जिस विश को लेकर के इस उपाय को कर रहे हो, वो इच्छा आपकी पूरी जरूर होगी, ठीक है। तो करिएगा जरूर सभी लोग मंगलवार के दिन, है ना। देखो ऐसा नहीं कि जितने उपाय मैं बता रहा हूं आपको पता नहीं है, आपको सारे उपाय पता है, मुझे पूरी उम्मीद है, लेकिन मेरा काम क्या है, आपको याद दिलाना। तो मैं आपको याद दिलाता हूं, बार-बार वीडियो को खोजता हूं गुरु जी की और तब आपको उपाय समझाता हूं। तो मेहनत अगर आपको पसंद आती हो मेरी ना, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर किया करिए, ठीक है ना। यहाँ पे हम लोगों ने कितने उपाय की बात की, तीन। एक बहुत ही छोटे और बहुत ही आसान से उपाय की बात कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपको यहाँ पे जीवन के जो भी कष्ट हों, जैसे होता है ना कि आज के टाइम पे घरों में लोगों में लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं, है ना। हर छोटी बातों को लेके घर में क्लेश, लड़ाई झगड़े, मारपीट, ऐसी संभावनाएं होती हैं। तो उस कंडीशन में आपको करना होगा एक पीपल का पत्ता लेना, ठीक है, कोमल। देखो पीपल के भी दो तरीके के पत्ते होते हैं, एक होता है बहुत ही टाइट सा, टाइट वाला नहीं लेना, जो बहुत ही कोमल सा नया पत्ता होता है ना, उस एक नए पत्ते को तोड़ लेना मंगलवार के दिन, ठीक है। तोड़ा, तोड़ने के बाद में आपके घर में सिंदूर होगा, ठीक है, आपकी सिस्टर हो, आपकी मदर हो, कोई सिंदूर यूज़ करती होंगी। आपको क्या करना है, सिंदूर लेना, उस सिंदूर का छोटा सा गाढ़ा सा पेस्ट बनाना, सिर्फ एक पीपल का पत्ता लेना है और उसी सिंदूर के पेस्ट से आपने जो भी पीपल का पत्ता लिया है उस पे राम लिखोगे। क्या लिखोगे? राम, सिर्फ एक पे। और ये जो उपाय बता रहा हूँ ये पूज्य गुरु जी की कथा के नहीं है, उनकी किताब पंच तत्व के हैं, इसको मैं पहले डिक्लेयर कर दूं, ठीक है। तो राम लिख दिया और उसके बाद में राम लिखे हुए इस एक पीपल के पत्ते को आपके घर में, मंदिर नहीं जाना, आपके घर में जो बजरंग बली की फोटो मूर्ति प्रतिमा हो उनके पास में जिस वजह से आपके जीवन में कष्ट बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, बहुत परेशान हो गए हो, उस कष्ट का स्मरण करते हुए समर्पित कर देना, अपनी इच्छा कह देना। और उसके बाद में एक आपको सरसों के तेल का दिया गोल बत्ती का वहां पे जला देना है और फिर वहां से हट जाना। थोड़ी देर के बाद आना, जब ये देखोगे दिया ठंडा हो गया, बुझ गया है, तो उस पीपल के पत्ते को फिर वहां से उठाएंगे। आपके घर के आसपास में कोई भी नदी, तालाब, सरोवर, कुआं, बावड़ी हो, वहां पे ले जाकर के विसर्जन कर देंगे। नदी, तालाब, कुआं नहीं है तो जिस पीपल पेड़ के पत्ते को लेकर के आए थे उसी पीपल पेड़ की जड़ में ले जाकर के समर्पित कर देना। बहुत ही छोटा सा, बहुत ही ज़्यादा आसान सा ये उपाय था, तो आप सभी लोगों को ज़रूर करना, ठीक है।
कोशिश की मैंने आप सभी लोगों को बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यार से समझाने की, तो आप लोग करिएगा ज़रूर। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करेंगे, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें। और हाँ, अगर आपको मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है, मैसेज पे बातें करनी है, तो आपको नीचे ज्वाइन का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप हमसे बहुत सारी बातें कर सकते हैं। बाकी हाँ, अगर मेरी आवाज़ आप पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।